हेलो फ्रेंड्स, कलरफुल थ्रेड्स में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम कपड़े रखने के लिए bag बनाएंगे। इसे सूटकेस की तरह मैंने बनाया है। इसमें आप ढेर सारे कपड़े ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। ये देखिए, मैंने बहुत सारे इसमें कपड़े रखे हैं और इसमें आप चाहें तो ब्लैंकेट भी रख सकते हैं। ब्लैंकेट, स्वेटर, शॉल के लिए ये बहुत अच्छा ऑर्गेनाइज़र है। तो चलिए बनाते हैं। इसी साड़ी से मैंने एक बहुत बड़े साइज का साड़ी कवर बनाया था, जिसका वीडियो आप चाहे तो देख सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। इसी में से एक हमें एक साड़ी में से मैंने एक लंबा सा पीस कट कर लिया है। इसकी लंबाई 42 इंच है और चौड़ाई 19 इंच है। क्योंकि इसमें हमें फ्रंट और बैक दोनों पार्ट बनाना है, इसलिए मैंने लंबा सा पीस ले लिया है। चौड़ाई लगभग 19 इंच है, 19 इंच है। सबसे नीचे मैंने साड़ी का ही दूसरी साड़ी का एक कपड़ा रखा है, बीच में फोम है और ऊपर कपड़े को रखकर इसके ऊपर सिलाई चलाएंगे। चारों कोनों पे मैंने पिन लगा लिया है, जिससे कपड़ा इधर उधर नहीं जाएगा। अब इसके ऊपर हम सिलाई करके इसे क्विल्ट कर लेंगे। चारों साइड सिलाई करेंगे, उसके बाद बीच में भी हम सिलाई कर लेंगे। ये देखिए, कपड़े के ऊपर मैंने सिलाई कर ली है, कपड़े को क्विल्ट कर लिया है। अब हमें इसका सेंटर मार्क कर लेना है। तो पहले अच्छी तरह से इसे बराबर कर लीजिए और सेंटर पे हमें हल्का सा कट लगा लेना है। दूसरे साइड भी हम कट लगा लेंगे। अब सीधा करेंगे और जहाँ हमने कट लगाया है वहाँ से एक लाइन हमें ड्रॉ कर लेनी है, जिससे बिल्कुल ठीक ठीक हमें सेंटर का पता चल जाएगा। ये सेंटर की लाइन हो गई। अब इसी से दोनों साइड हमें तीन तीन इंच पर मार्क करना है, बराबर मार्क करना है। तीन इंच या चार इंच जितना पर आप चाहें, जितना इसका आप इस, इसकी हाइट रखना चाहते हैं उतनी दूरी पे हमें मार्क करना है। दोनों साइड हम बराबर मार्क करेंगे। तो यहाँ पे मैंने तीन तीन इंच दोनों साइड मार्क कर लिया है। अब इसे लंबाई में हम मिला लेते हैं, जिससे हमें पता चलेगा। अब ये सिक्स इंच हो गया, इसकी चौड़ाई सिक्स इंच हो गई है। अब दूसरा जो हमने थ्री इंच वाला मार्क किया था वहाँ से लेकर नीचे वाली लाइन से लेकर हमें दूसरे किनारे तक इसका मेज़रमेंट ले लेना है।
ये लगभग फिफ्टी इंच है तो थोड़ा सा हम बढ़ा कर लेंगे, फिफ्टी टू इंच ले लेंगे स्ट्रिप के लिए और चौड़ाई हमें सिक्स इंच लेनी है। तो इसी साड़ी के बॉर्डर में से मैं कपड़े को कटिंग कर लूँगी। ये लगभग सिक्स इंच है और मुझे इतना ही चाहिए। लंबाई हमें फिफ्टी टू इंच लेनी है। सिक्स इंच की मैंने स्ट्रिप बना ली है। पीछे मैंने एक कपड़ा रखा है, बीच में फोम है और तीन साइड से हमें सिलाई सिलानी है। दोनों किनारों पर और बीच में भी सिलाई कर लेंगे। यहाँ जो हमने मार्क किया था वो दोनों मिलाकर सिक्स इंच था और इसकी भी चौड़ाई इसलिए हमने सिक्स इंच ही ली है। सेंटर से सेंटर मिलाकर रखेंगे और इसके ऊपर सिलाई कर लेंगे। सिलाई हो गई है। अब हमें क्या करना है, इस तरीके से नीचे से भी इसकी सिलाई करनी है। इस तरह से पकड़ेंगे और दोनों साइड को पकड़ते हुए हमें सिलते जाना है। दूसरे किनारे तक जहाँ हमने मार्क किया है वहाँ तक सिलते जाना है। कपड़ा थोड़ा सा एक्स्ट्रा होगा तो हम उसकी कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए जहाँ तक हमने लाइन ड्रॉ की थी वहाँ तक हमने सिलाई कर ली है। जो थोड़ा सा एक्स्ट्रा था तो मैंने कटिंग कर ली। अब इसे भी हम सिक्स इंच की जहाँ हमने मार्किंग की है सेंटर से सेंटर मिलाते हुए इसकी भी सिलाई कर लेंगे। तो ये देखिए नीचे का बेस बन गया है। अब हम इसमें ज़िप लगाएंगे। ज़िप मैंने फिफ्टी टू इंच की ली है। दोनों किनारों पे हमें एक एक इंच एक्स्ट्रा लेना है। इस bag को सीधा कर लीजिए क्योंकि ज़िप को हमें सीधी साइड से ही लगानी है। तो ज़िप को कपड़े के ऊपर रखेंगे और सिलाई करते जाएंगे। एक किनारे से शुरू करके दूसरे किनारे तक हमें इसे सिल लेना है। ज़िप को कपड़े के साथ मैं सिलाई कर रही हूँ। अब दूसरी साइड से भी हमें इसे सिलना है। देखिए ज़िप लग गई है। अब कपड़े को हम पलट लेंगे और जो सिलाई वाला कपड़ा है उसे दबाते हुए इसके ऊपर से हमें प्रेस स्टिच चलानी है, किनारे किनारे सिलाई करनी है। ये बहुत ज़रूरी है, इससे कपड़ा बैठ जाएगा और ज़िप में फंसेगा नहीं। ये देखिए मैंने प्रेस स्टिच चला ली है और कपड़ा नीचे बैठ गया है, ज़िप में नहीं फंसेगा। अब जो ऊपर का फ्लैप है उसे हमें ज़िप के साथ सिलाई कर लेना है। तो सेम उसी तरीके से हमें सिल लेना है। एक किनारे से लेकर दूसरे किनारे तक ज़िप के साथ कपड़े की सिलाई करेंगे। ज़िप की सिलाई कर ली है। अब ज़िप को खोल लेंगे और इसे भी हमें प्रेस स्टिच करना है।
तो ये देखिए, सिलाई वाले कपड़े को दबाते हुए हमें किनारे किनारे सिलाई कर लेनी है। ऊपर या नीचे किसी भी साइड से आप इसे सिल सकते हैं। ये जो एक्स्ट्रा जिप है उसे हमें सुई धागे से सिल लेना है। सिलाई कर लेंगे, कपड़े के साथ इसे टाँक लेंगे। अब ये जो खुली हुई सिलाई है उसके ऊपर हमें पाइपिंग लगाना है। एक डेढ़ इंच की स्ट्रिप लेकर हमें पहले एक किनारे से सिलाई कर लेंगे, उसके बाद कपड़े को दूसरे साइड फोल्ड करके सिल लेंगे तो पाइपिंग लग जाएगी और ये सिलाई ढक जाएगी। अब देखिए बिल्कुल सूटकेस की तरह लग रहा है। मैंने इसमें पाइपिंग लगा ली है और जो एक्स्ट्रा जिप थी उसको भी अंदर की साइड करके सिलाई कर दी है। अब इसमें हमें हैंडल लगाना है। हैंडल के लिए मैंने 10 इंच लंबा कपड़ा लिया है। इसके बीच में फोम रखेंगे और दोनों साइड से फोल्ड करके सिलाई कर लेंगे। अब इस हैंडल को हम सूटकेस में लगा लेंगे और ये हमारा सूटकेस cloth ऑर्गेनाइज़र तैयार हो जाएगा। सेंटर से बराबर दूरी पे मार्किंग कर लीजिए। मैंने यहाँ पे सेंटर से साढ़े तीन इंच की दूरी पे मार्किंग की है और किनारे को थोड़ा सा फोल्ड करते हुए सिलाई कर लेंगे। ये देखिए हैंडल लग गया है और ये हमारा सूटकेस बनकर तैयार है। देखिए ढेर सारे कपड़े मैंने इसमें रख दिए हैं, स्वेटर और कुर्ती वगैरह काफ़ी सारा मैंने इसमें सामान रखा है। तो कपड़े को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए आप इसे बना सकते हैं, बहुत आसान तरीका है। एक साड़ी से अभी तक मैंने दो ऑर्गेनाइज़र बनाए हैं और अभी साड़ी आधी बची हुई है, तो जब भी मैं उसे कुछ बनाऊंगी तो आपके साथ शेयर करूंगी। तो ये देखिए हमारा सूटकेस बनकर तैयार है। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए।